नमस्कार, स्वागत है आपका। दिल्ली में बैठक, Jammu Kashmir में उम्मीदें। मैं हूं आपके साथ सना वारिस। जी हां, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Jammu Kashmir की मौजूदा स्थिति पर दिल्ली में बैठक होने वाली है। आज इसी मौजू पर पीडीआई यानी Prime Debate India में बात करने वाले हैं। ये बैठक गृह मंत्री की अध्यक्षता में हो रही है। खास बात यह है कि इस बैठक में Jammu Kashmir बीजेपी के नेता शामिल हो रहे हैं। Jammu Kashmir के मौजूदा हालात किसी से ढके छुपे नहीं है, इसलिए अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि सुरक्षा सहित कई मुद्दों पर बात मुमकिन है। इसके अलावा लगातार सुरक्षा की मांग करते हुए प्रदर्शन कर रहे कर्मचारी भी इस बैठक से उम्मीदें लगाए बैठे हैं। पीएम पैकेज कश्मीरी पंडित कर्मचारियों को बैठक से उम्मीदें हैं। इसके अलावा all Jammu base reserve category employees को भी इस बैठक से, मीटिंग से उम्मीदें वाबस्ता हैं। वहीं रहबर खेल टीचर्स भी पुरउम्मीद हैं इस बैठक से। उधर विपक्षी नेताओं की भी नजर इस बैठक पे बनी हुई है। नेता तो इस बैठक का हिस्सा नहीं बन रहे हैं, सिर्फ Jammu Kashmir कोर ग्रुप के नेता ही इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। आज रात नौ बजे ये गृह मंत्री की अध्यक्षता में मीटिंग होने वाली है। इस मीटिंग पर सभी की निगाहें बनी हुई हैं और टिकी हुई इस मीटिंग पर आज इसी मौजू पर चर्चा करेंगे। तो जैसा कि हमने शुरुआत में ही कहा कि इस मीटिंग से कई प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों को उम्मीदें बनी हैं, भरोसा उन्हें है कि शायद इस मीटिंग से जो उनकी मांगे हैं वो कुछ ना कुछ छन कर सामने आएंगी, शायद इस मीटिंग में उनके लिए कुछ फैसला लिया जाएगा। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि मौजूदा वक्त में हम ये देख रहे हैं कि Jammu Kashmir में आतंकवादी घटनाएं जो हैं बढ़ रही हैं। सुरक्षा समेत कई मुद्दों पर हो सकता है कि इस बैठक में बातचीत की जाए, लेकिन इस बैठक में खास तौर से किन बातों पर चर्चा की जानी है ये हम जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के भी नुमाइंदे इस बैठक का, इस डिबेट का हिस्सा बनने वाले हैं। चलिए सबसे पहले प्रोग्राम की शुरुआत करें, उससे पहले खास मेहमानों का हमारे दरमियान योगेश पंडिता साहब हैं जो कि पीएम पैकेज एम्प्लॉय लीडर हैं, आपका स्वागत करते हैं। इसके अलावा इमरान नबी राज साहब हैं, स्पोक्स पर्सन हैं Jammu Kashmir नेशनल कॉन्फ्रेंस के, आपका वेलकम करते हैं इस खास डिबेट का, डिबेट का हिस्सा बनने के लिए। राजा शफीक खान साहब है, जनरल सेक्रेटरी हैं आप रहबर खेल एसोसिएशन के। रहबर खेल एसोसिएशन की तरफ से भी लगातार प्रोटेस्ट किया जा रहा है अपनी मांगों को लेकर। वहीं एडवोकेट आर एस पठानिया साहब हैं जो कि स्पोक्स पर्सन है भारतीय जनता पार्टी के, आपका भी स्वागत करते हैं। आज आप सरकार का पक्ष रखेंगे, भले ही एलजी इंतजामिया है लेकिन सरकार बीजेपी के कई नेता इस बैठक का हिस्सा बन रहे हैं। कौन कौन से नेता बैठक का हिस्सा बन रहे हैं, ग्राफिक्स के जरिए हम आपको स्क्रीन पर आपसे कुछ देर बाद दिखाएंगे। चलिए प्रोग्राम की और डिबेट की चर्चा की शुरुआत करते हैं। सवाल सबसे पहले एडवोकेट पठानिया साहब आपसे कि इस बैठक में भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता जो Jammu Kashmir के कोर ग्रुप के नेता हैं वो शिरकत कर रहे हैं। सबसे पहले हम आपसे ही जानना चाहेंगे कि कौन-कौन से मुद्दों पर आज बातचीत हो सकती है इस बैठक में।
हम्म, सना, आपके ध्यान, आप सभी के ध्यान में रहे और खासकर विशेषकर जो लोग अभी जुड़े हैं आपके चैनल को लाइव देख रहे हैं इसमें कि आ, कोई सेट एजेंडा, जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है कोई सेट एजेंडा नहीं है इस बैठक का, लेकिन रहे कि गृह मंत्री जी ने पिछले दिनों ही Jammu Kashmir प्रशासन के साथ एक बड़ा एक कंप्लीट और एक कॉम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी रिव्यू लिया था।
हम्म। हाँ।
उस सिक्योरिटी रिव्यू के साथ एक एक पॉलिटिकल फीडबैक और उस पॉलिटिकल फीडबैक के साथ साथ एक जिसे कहते हैं संगठनात्मक ऑर्गेनाइजेशनल चर्चा भी, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के ही नेता वहां बुलाए गए हैं क्योंकि संगठनात्मक चर्चा भी होगी। और इन सब के साथ जैसा तय किया गया है हम सब में आपस में कि जो कुछ लाइव इश्यूज हैं इस वक्त Jammu Kashmir में, चाहे वो विकास को लेके है, चाहे Jammu Kashmir में डेवलपमेंट को लेके, चाहे नए ऑर्डर्स और पॉलिसीज को लेके डायलेमा जिसे कहते हैं, एक डाउट, एक डबल ओपिनियन कि जहां कहीं बात बन रही वो भी लेके हैं।
हम्म।
और विशेषकर जैसे आपने अभी फोकस किया रहबरे खेल, रहबरे जंगलात, एनवाईसीज, एनएचएम वाले, सीआईसी ऑपरेटर्स, ऐसे ही एक बहुत बड़ी कैटेगरी में जिसे कहते हैं डेली वेजर्स साथी हमारे, कईयों शोबों को अगर नाम नहीं भी ले पाऊं तो हमारा हमारा मानना है Jammu Kashmir भारतीय जनता पार्टी का जो यूनिट है, we are of the considered view that since 1994, उन्नीस सौ चौरानवे के बाद बार बार सरकारें बनी हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो Jammu Kashmir का कैपिटल है ह्यूमन Jammu Kashmir का, इनको स्ट्रीमलाइन करने के लिए कोई भी कारगर, कोई भी इफेक्टिव कदम किसी भी सरकार द्वारा उठाया नहीं गया है।
जी। hmm.
और विशेषकर जो डेली वेजर्स जो चौरानवे चौरानवे में लगा था वो आज भी है। हमारे पास एक कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स हैं पॉलिटेक्निक के, उनका भी रिकमेंड हमने कुछ दिया है लिख के, वो तो अभी बाद में पब्लिक डोमेन में है, आपके ध्यान में उन्नीस सौ नब्बे में लगे हैं लोग, उन्नीस सौ नब्बे में पॉलिसी आई, लेकिन आज तक उनका बत्तीस वर्ष से।
हाँ।
तो इसको कंक्रीटाइज करना, इसको वंस फॉर ऑल सेटल करना, और जो जो मैंडेट है लॉ का अक्रॉस द कंट्री, चाहे पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट है, चाहे मिनिमम वेजेस एक्ट है, तो चाहे ग्रेचुटी एक्ट है, या जिसे कहते हैं इक्वल रिम्यूनरेशन एक्ट है, प्रोविडेंट फंड एक्ट है, तो इन सब के साथ हार्मोनाइज करना, पूरे देश में जो पद्धति है उसी पद्धति के साथ लाना, और युवाओं को जिसे कहते हैं एक अनरेस्ट है, युवाओं में एक असमंजस है, अराजकता है, एक एक जिसे कहते हैं एक एक अपने आप में एक लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, इन सबको ओवरकम करके हम चाहते हैं कि एक अच्छा एक माहौल, एक अच्छी एक फिजा, और जो पिछले जितने भी हैं जिसे कहते हैं वो जख्म, वो नसूर जो तंग कर रहे हैं Jammu Kashmir को, उनको सबको ठीक किया जाए, उनका अजाला किया जाए।
जी। ठीक
यही हमारा फोकस रहेगा, जैसा हम सबने अपने में बैठ के जिसे कहते हैं कॉन्ग्रीगेटिवली भारतीय जनता पार्टी ने डिसाइड किया।
ठीक है। इसके अलावा कौन कौन से बड़े लीडर इस मीटिंग का हिस्सा होने वाले हैं, वो भी ग्राफिक्स के जरिए आपसे कुछ देर बाद टीवी स्क्रीन पर होगा। आप देख जो संभावित नाम है वो हमारे पास आ चुके हैं और जो गृह मंत्री के साथ बैठक में हिस्सा ले रहे हैं, शिरकत करेंगे आज रात नौ बजे। और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं इमरान नबी डार साहब, जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को रिप्रेजेंट करेंगे इस डिबेट में। इमरान नबी डार साहब, आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि इस मीटिंग पर आपकी भी नजर बनी हुई होगी, इस मीटिंग को लेकर एनसी का क्या कुछ रद्द-अमल, प्रतिक्रिया?
देखिए, पिछले चार सालों से तो बस हम ये मीटिंग ही देख रहे हैं। हर हफ्ते, हर महीने मीटिंग्स होती हैं। ये इनका आपस का ऑर्गेनाइजेशनल मीटिंग है, इनको पूरा हक है करने का।
हम्म
लेकिन जो लोगों को, लोगों की उम्मीदें बढ़ती हैं इन मीटिंग्स से, इससे पहले भी बहुत सारी ऐसी मीटिंग्स हुई और उसके बाद कोई नताइज सामने नहीं आया। आज जो बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है ये, इन्होंने बहुत एक अच्छी बात कही, पहली पहली बार। आ, हेलो, हाँ, तो इन्होंने इन्होंने एक अच्छी बात कही कि लोगों में, यूथ में आक्रोश है, मतलब यूथ आर नॉट सेटल्ड. अभी तक तो हमको बोला जाता था कि आज 2019 के बाद यहाँ के यूथ तो ऐश कर रहे हैं, ऐश इफरत में मजे कर रहे हैं, सारी परेशानियां खत्म हो गई। तो आज ये बहुत ही खुशाइंद बात है कि बीजेपी के लीडर खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं कि कश्मीर और जम्मू के नौजवान जो है वो तशवीश में है, वो टेंशन में है, और ये टेंशन जो उन उनको मिला है, ये भी तो एक्सेप्ट करना चाहिए कि ये आपकी जो नाकिस पॉलिसियां हैं और आपका जो मतलब जो पॉलिसीज, जो फेलियर आपका पूरा तीन साल साढ़े तीन साल का जो आ, सामने हमारे नजर आ रहा है, ये उसी की वजह से है जो पॉलिसी पैरालिसिस एडमिनिस्ट्रेशन।
हम्म
नहीं नहीं, प्लीज डोंट इंटरप्ट मी.
बिल्कुल बोलिए।
आप एक second, I didn't interrupt you. When you have your time you speak. Let me let me make my point, let me make my point, फिर आप बाद में बोलिए।
आप करें बात, प्लीज करें, प्लीज।
ये मैं हाँ, सो एज फार एज जो आज की मीटिंग की है आप बात कर रही हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें भी कोई ऐसा प्रोडक्टिव चीज निकल के आएगा। ये बोल रहे हैं कि डेवलपमेंट के तहत, ये बोल रहे हैं बाकी चीजों के तहत।
हम्म
अब मुझे खुदारा ये बात समझ नहीं आ रही है, तो फिर अगर डेवलपमेंट के तहत उनको बुलाना है तो एलजी साहब क्या कर रहे हैं यहाँ पर? अगर डेवलपमेंट की डिस्कशन बीजेपी लीडर्स के साथ करना है, what is LG doing then? ये यहाँ पे जो सिस्टम बना है, ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम बना है, उनका क्या काम है फिर?
हम्म सवाल का जवाब मैं आर एस पठानिया साहब से लूंगी, लेकिन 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 इस इस वक्त हमारे बीच योगेश पंडिता साहब भी हैं और साथ ही साथ राजा शफीक खान साहब भी हैं, जो कि अगर पीएम पैकेज मुलाजमीन की बात करें तो लगभग 245 दिनों से ज्यादा का अरसा बीत चुका है, ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। योगेश पंडिता साहब, मैं आपके पास आना चाहूंगी सवाल के साथ। इस मीटिंग को मौजूदा वक्त में आप कैसे देखते हैं, क्योंकि आप लगातार धरना प्रदर्शन जम्मू में कर रहे हैं और इस बीच ये मीटिंग हो रही है, और जैसा कि अभी एडवोकेट पठानिया साहब ने कहा आ, कि हम आ, जो प्रदर्शन कर रहे कर्मचारी हैं उन पर बातचीत करने वाले हैं, तो हो सकता है कि आप लोगों के फैसला हो, क्या ऐसी उम्मीदें आप कर रहे हैं?
जी बिल्कुल। अ, थोड़ा सा अफसोस है कि दो सौ पैंतालीस दिन से हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, बट, अ, जो दो फॉर्मर स्पीकर्स हमसे मेरे से पहले बोल चुके हैं, तो एक ने भी पीएम पैकेज को कोट नहीं किया। और रही बात जो हमारी सिचुएशन है, इसकी ग्रेविटी को समझिए, it's a matter of life.
हम्म
जो सबसे पहले प्रायोरिटी होनी चाहिए nation of India, state of India की, एक पॉलिटिकल पार्टी की सबसे बड़ी प्रायोरिटी होनी चाहिए to save the lives of vulnerable Kashmiri Pandits in valley, vulnerable Hindus in valley, but nobody is, uh, talking about it.
hmm
Nobody has taken even the pain about it. Last 245 days we are continuously agitating कि हम एजिटेट कर रहे हैं हमारी जानों को बचाया जाए, एंड सैलरीज कंटिन्यूअसली स्टॉप्ड है हमारी, कंटिन्यूअसली नीड हमारी एक्सप्लॉइट होती जा रही है, and not even a single positive response is being received from administration and even in fact from, uh, ruling dispensation and in fact from present political parties.
हम्म
Really, we are saddened with the stands, but yes, we have hopes with today's meet.
hmm
आज मुझे ये लगता है कि आज की जो मीटिंग है, if, if it will discuss the PM package, it will decide the fate of whole Pandit community, it will decide the fate of nation of India itself, it will def- decide the fate of state of India, because we have apprehension that one more killing, one more killing will change all the narrations.
ji. Hmm
They are not listening us. ये हमारी बात सुन ही नहीं रहे हैं लगातार। 245 दिन कम नहीं होता है एक ऐसे राज्य में रह के जहां अपनी जान की गुहार लगा रहे हैं एंड कोई आपकी बात सुन नहीं रहा है, और लास्ट में मरणोपरांत हमारे, हमारे घर पे पॉलिटिकल लीडर्स का तांता लगता है और हेड ऑफ द स्टेट का तांता लगता है विद एक्स ग्रेशिया के चेक्स।
बिल्कुल।
क्या जब तक हम जिंदा है तब बात नहीं सुनी जा सकती? क्या इन्हें एड्रेस नहीं किया जा सकता? मैं शुक्रिया करता हूं आर एस पठानिया जी का, पिछली दो डिबेट्स में मैं इनका, मैंने इनका सुना था, इन्होंने उस टाइम कहा था कि सैलरीज रिलीज करा देंगे।
हम्म
दूसरी बार इन्होंने कहा कि हम इनके मुद्दे पे बात कर रहे हैं, बट सर व्हेन एक सैचुरेशन लिमिट तो आएगी, कहीं ना कहीं क्रेडिबिलिटी भी आपकी क्वेश्चन होएंगी सर।
बिल्कुल।
आठ महीने हो गए सर, जो मैटर ऑफ लाइफ है it need to be addressed on priority.
तो ये ये दुख और दर्द है PM Package मुलाजमीन का। ये एक आ, आ, शख्स हैं, लेकिन इन्होंने तमाम लोगों के साथ इस वक्त जो बीत रही है, आठ महीने से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, इस पर भी हम आज सवाल करेंगे पठानिया साहब से। आ, इस बीच आ, शफीक खान हमारे बीच मौजूद हैं क्योंकि रहबर खेल की तरफ से भी लगातार प्रोटेस्ट किया जा रहा है अपनी मांगों को लेकर। इस बैठक को लेकर क्या उम्मीद है और आपकी मांगे क्या हैं? शफीक खान साहब।
आ, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक, बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने हमें टाइम दिया और बात रखने के लिए मौका दिया। सबसे पहले मैं एक यहाँ पे एक, एक बात क्लियर करना चाहूँगा कि पठानिया साहब ने एक बात बोली वहाँ पे कि पिछली जो सरकारें थी उन्होंने कोई मुद्दा नहीं उठाया।
हम्म।
सबसे पहले मैं क्लियर करूं, हमारी जो कैबिनेट ऑर्डर है, जो हमारी पॉलिसी है, वो बीजेपी और पीडीपी के टाइम पे आई है। हम 2019 में अपॉइंट हुए हैं रहबर खेल और रहबर जंगलात। रहबर खेल 2017 उसका कैबिनेट ऑर्डर बनता है और 2019 में हम उसे ज्वाइन करते हैं। तब जाके और एक मेरिट बेस पे हमारी सिलेक्शन होती है और ऑन कैमरा बोला जाता है हर जगह पे, हमारी वेरिफिकेशन की जाती है, हमारा सारा जो सिस्टम एसएसआरबी का होता है सेम वैसा प्रोसेस हुआ हमारा। तो दिक्कत कहां पे आ रही है गवर्नमेंट को, ये हमें आज तक पता नहीं चला। आ, उसके अलावा आज की जो मीटिंग है उस पर बड़ी निगाहें लगा के बैठे हैं हम लोग, क्योंकि बीजेपी के जो यहाँ के बड़े जो नेता हैं वो हमारे बीच में आके ऑन कैमरा बोलते हैं कि आप लोगों को हम इंसाफ दिला के रहेंगे, आप लोगों के साथ इनजस्टिस हुआ है क्योंकि पॉलिसी इन्हीं के टाइम पे बनी है।
हम्म।
अगर पॉलिसी में कोई फेर फर्क है, वहां हम लोगों का क्या, वहां हमने इस पॉलिसी में, इस रहबर में तब हमने ज्वाइन किया जब हमने रहबर तालीम को देखा, हमने जब रहबर ज़राअत को देखा और रहबर जंगलात को। हमारी गवर्नमेंट के पास खाली एक ही डिमांड थी जिस लड़ाई को हम लड़ रहे थे चार सालों से, कि हमारे सात साल का जो प्रोबेशन पीरियड है वो आप चार सालों में लाएं।
हाँ।
मगर चार साल तक हमारी बात आगे जा रही थी एडमिनिस्ट्रेशन तक। जब यहाँ पे पहले एलजी थे मुर्मू जी, हम उनसे मिले, हमारा डेलीगेशन उनके पास मिला, उन उनके साथ जब हमारी बात हुई, उन्होंने एक वहां पे लेटर निकाली कि पंद्रह दिन के अंदर इनकी रिपोर्ट सबमिट होनी चाहिए। उन्होंने हमारे लिए कमेटी बनाई, जहां पे हमारी कमेटी भी बनी, साथ में एसआरओ दो सौ दो की भी कमेटी बनी।
हम्म।
एसआरओ दो सौ दो का मसला इन्होंने हल कर दिया।
जी।
जितेंद्र जी दिल्ली से ट्वीट करते हैं एसआरओ दो सौ दो का मसला हम हल करने जा रहे हैं, चार दिन के बाद ऑर्डर आ जाता है वहां पे। इसी तरह से बीजेपी के कोई और नेता भी थे, उन्होंने भी ये ट्वीट किया कि एसआरओ दो सौ का दो सौ दो का मसला हम हल कर रहे हैं।
ठीक है।
हम किसी के खिलाफ नहीं है, मगर हमारे साथ सौतेली सौतेली मां वाला सलूक क्यों?
हाँ।
वो रिपोर्ट आज तक क्यों नहीं बनी? और जो एसआरओ दो सौ दो का मसला हल कर सकते थे, वही सेम कमेटी हमारी भी थी, मगर वो आज तक वो कमेटी ने कोई रिपोर्ट हमें नहीं दी।
जी।
हमारी गवर्नमेंट से यही डिमांड है, और ना ही हम किसी पिछली हुकूमतों के पाप हैं।
ठीक है। हाँ।
हमारा जो बनाया है वो बीजेपी और पीडीपी ने बनाया। जब हमारी अपॉइंटमेंट हुई उस टाइम यहाँ पे।
ठीक है, तो पिछली सरकारों वाली बात जो आर एस पठानिया साहब कर रहे थे, आ, वो राजा शफीक साहब ने जो बात कही वो कहीं ना कहीं किसी हद तक ये आ, बात साफ हो जाती है कि आप भी सरकार में थे तो आपने भी ध्यान उधर नहीं दिया। तो ये तीन लोगों की बातें हैं, राजा शफीक साहब, योगेश पठानिया पंडिता साहब और साथ ही साथ इमरान नबी डार साहब। इन तमाम लोगों के सवाल का जवाब एडवोकेट आर एस पठानिया साहब आपसे लेंगे। छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के बाद जल्द लौटेंगे।
16 channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 67 plus crore viewers. India's largest news network, News 18 Network.
Break के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। Prime Debate India देख रहे हैं आप, खास मेहमानों का पैनल हमारे साथ मौजूद है और आज हम बात कर रहे हैं आज रात होने वाली अहम बैठक की। जी हां, बैठक दिल्ली में हो रही है, लेकिन Jammu Kashmir में उम्मीदें वाबस्ता हैं। उम्मीदें इसलिए वाबस्ता हैं क्योंकि Jammu Kashmir के मुद्दे पर यह बातचीत होने वाली है आज बैठक में। खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक बार फिर से उनका रुख कर लेते हैं। एडवोकेट पठानिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखने के लिए। पठानिया साहब, आपसे सीधा सवाल यही कि इमरान नबी डार साहब अभी कुछ देर पहले कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी के नेता के साथ ये मीटिंग गृह मंत्री के साथ होने वाली है, तो फिर एलजी क्या कर रहे हैं? क्योंकि जब आप विकास के कार्यों की बात कर रहे हैं और Jammu Kashmir को प्रगति पर ले जाने की बात कर रहे हैं, लेकिन मीटिंग हो रही Jammu Kashmir के लीडरों के साथ। और दूसरा और तीसरा सवाल आप रहबर खेल एसोसिएशन से वाबस्ता लोगों को भी दीजिए, साथ ही साथ पीएम पैकेज कर्मचारियों की मांगों को नहीं देखने और उन्हें इग्नोर करने को लेकर भी दीजिए। पठानिया साहब,
आपने तीन प्रॉन्ग सवाल पूछा है। आपकी जो पहले सवाल के जवाब में पहले बता दूं कि आ, वो कहते हैं कि we know but in part, we understand but in part and but in part. तो ऐसा है कि पूरे परिप्रेक्ष्य में जो मैंने कहा है कि पिछले पाँच छः छः सात दशकों में जो विकास की हालत Jammu Kashmir टेल एंडर बन गया पूरे देश में। क्यों? Jammu Kashmir में युवाओं को लेके, युवाओं को एक मिनिमम वेज देना, युवाओं को एक स्पेसिफाइड पीरियड में रेगुलराइज करना, युवाओं के लिए जो एक एक एम्प्लॉयमेंट के लिए एक एक कंक्रीट पॉलिसी लाना, इसमें Jammu Kashmir पिछले छः सात दशकों में हो नहीं पाई।
हम्म
और उसी अराजकता, उसी अनरेस्ट को लेके मैंने कहा हम इसे क्रिस्टलाइज करने की कोशिश करेंगे। रैबिर खेल वाले हमारे मित्र बता रहे थे, मैंने एक जनरल बात की है, मैंने उनके लिए नहीं की, मैंने डेली वेजेस और बाकी जो शोबे जो आज तक रिड्रेस्ड है उनके लिए की है। आप बेफिक्र रहें रैबर खेल वाले मित्र, आप ज्यादा जिसे कहते हैं आप जज्बाती मत हो, आपका कोई ज्यादा बड़ा विषय नहीं और आप बेफिक्र हैं, आपका विषय क्लिक होगा, ऐसी कोई बात नहीं।
हम्म
सरकार की पॉलिसी
और पीएम पैकेज कर्मचारियों के लिए क्या कहना है?
मैं पीएम पैकेज मुलाजमीन का मैं सबसे पहले इनकी दर्द और जो इनका जो पीड़ा है उसका अनुभव और एहसास हम
सर ये किसी किसी तरह, एक सेकेंड, बहुत जगह हमने देखा है हिंदुस्तान के कई राज्यों में प्रोटेस्ट करने को लेकर, कोई वेतन को लेकर प्रोटेस्ट करता है, किसी और मांग को लेकर, सेवेंथ पे कमीशन को लेकर प्रोटेस्ट करता है, लेकिन ये लोग अपनी जान को लेकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जान को खतरा यानी जान और माल की हिफाजत के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो इस तरफ तो ध्यान देना होगा।
सना सना
आप तो ये कर्मचारी कहने लगे हैं कि आपकी क्रेडिबिलिटी पर सवाल है, और जाहिर सी बात ये तो ये वाजिब सवाल है।
बिल्कुल सना जी, ऐसा ऐसा है कि दो पहलू हैं इस सवाल के। आपने बड़ा रेलेवेंट सवाल पूछा है। भाई पंडिता जी के बहन के सपोर्ट में, पल्पिट में, पोडियम पे, मीडिया पे और सरकार के सामने बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी और हम खुद भी जाती तौर से खड़े रहे हैं। ध्यान रहे कि रिजर्व क्लासेस एम्प्लॉइज और पीएम पैकेज एम्प्लॉइज, इनकी जो नौकरी लगी है वो एक पर्टिकुलर पोस्ट और पर्टिकुलर एरिया में लगाई गई है।
हाँ।
फिर लेकिन अब ओवरमाउंटिंग कंसिडरेशन क्या है कि सबसे बड़ी बात है कि एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी देना, हर एक नागरिक को देना और खासकर इन लोगों को देना, वो सरकार की एक प्राथमिकता बनती है और सरकार बद्ध भी होनी चाहिए।
हाँ।
हमारा ये बिल्कुल एक इसमें कैटेगोरिक स्टैंड है कि काम करने में कोई पीछे नहीं हटेगा इनमें से।
तो क्या ये माना जाए कि इस बैठक के बाद कुछ ना कुछ इन तमाम लोगों के लिए फैसला या रणनीति या नीति बनाई जाएगी?
तो मेरे ख्याल है कि देखें, काम, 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 काम इनसे लेना ही है और काम ये भी करने को तैयार है, लेकिन काम एक सेफ जगह पे और सेफ रुकने की जगह और सेफ काम करने की जगह, और जिसे कहते हैं एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी देके, हमारा ये मानना है इनसे काम लीजिए और ये काम करेंगे बिल्कुल।
पठानिया साहब।
और जिसे कहते हैं Jammu Kashmir, ये ऐसी कोई, कोई इंप्रेशन ना क्रिएट करे कि ऐसे धरने पे बैठ गए तो ऐसी कोई बात नहीं, हम इनके साथ खड़े हैं। और बिल्कुल इनकी लाइफ इनके
नहीं तो धरने पर तो बैठे, ये तो हकीकत है ना पठानिया साहब, धरने पर तो बैठे हुए हैं और एक महीने नहीं, दो महीने नहीं, तीन महीने नहीं, छह महीने से ज्यादा का अरसा हो गया है, यानी आधा साल से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है।
चूंकि, चूंकि सेंस ऑफ बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। हमारा मानना है कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी देना हमारा ये प्रखर मांग है और आज हम इसे पूरे जोर शोर के साथ और आपके ध्यान में रहे कि आज
ठीक है, अब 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 चूंकि इमरान नबी डार भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, इमरान नबी डार ने ये कहा था कि जब आ, कुछ देर पहले कि Jammu Kashmir के बीजेपी के नेताओं के साथ आप आ, दिल्ली में बैठक कर रहे हैं तो फिर एलजी क्या कर रहे हैं, इस पर आपका जवाब।
लेकिन देखिए, एलजी साहब ऑफिसर साहिबान की टीम के साथ एक डिटेल सिक्योरिटी रिव्यू दिल्ली में कर चुके हैं। पॉलिटिकल फीडबैक और पॉलिटिकल फीडबैक के साथ साथ ये जो विषय हैं Jammu Kashmir की, जिसे कहते हैं सड़कों पे जो हो रहे हैं, इन विषयों को लेके हम आज बात करेंगे। उसमें, उसमें कौन सी बड़ी बात है? उसमें एक पॉलिटिकल पार्टी, एक as a, as a matter of deputy, वो दूसरी बात है कि उसी पार्टी के गृह मंत्री हैं, नहीं भी हो, एक पॉलिटिकल पार्टी एक Jammu Kashmir के विषयों को लेकर वहां जा रही है, उसमें कोई इतना बड़ा संशय जिसे कहते हैं, कोई इतना बड़ा उसमें
हाँ। हाँ, तो आपको नहीं लगता कि दूसरी पार्टियों को भी बुलाया जाना चाहिए था? जब Jammu Kashmir के मुद्दे पर ही बातचीत हो रही है तो दूसरी पार्टी भी वही बात बताते।
देखिए, आल पार्टी आल पार्टी सना, प्रधानमंत्री जी ने आल पार्टी बैठक दिल्ली में करी थी इससे पहले, आपके ध्यान में रहे, सभी पॉलिटिकल पार्टीज को मौका दिया गया था।
हाँ।
ऐसे मंत्री ने कोई बैन नहीं कर रखा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी उनके पास आ नहीं सकती। उनको नेशनल कॉन्फ्रेंस एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी है जिनका एक इतिहास है, जिनका एक आधार है और जिनकी एक विचारधारा है, इनको बात करनी चाहिए वहां पे कि हम भी आपसे बात कर रहे हैं और मुझे
हम्म। ठीक है, ओके। इमरान नबी डार साहब, आप भी जा सकते हैं, मुलाकात कर सकते हैं। और इनका कहना है कि अगर Jammu Kashmir बीजेपी के नेताओं के साथ गृह मंत्री अमित शाह बातचीत कर रहे हैं, विकास, विकास के मुद्दे पर चर्चा हो रही है और प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों के मुद्दे पर एकजुट होने की बात हो रही है, तो इसमें एनसी को संशय क्यों है, शक क्यों है?
जब भी डिस्कशन की बात होगी, डायलॉग की बात होगी, नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा उसमें सर फहरिस्त में होगा। और आपको ये भी याद होगा जब हम मिला ऑल पार्टी मीटिंग का, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो लीडरशिप है डॉक्टर फारूक साहब और उमर साहब दोनों गए वहां पर, और उन्होंने जो यहाँ के मसले और मसाइल हैं, बिलखसूस जो यूथ के रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं, हर किसी चीज को उस वहाँ फोरम में रखा और प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने वहां पर
हम्म। हाँ। नहीं, अभी, अभी जो मीटिंग हो रही ठीक है, वो तो हम जानते हैं, पिक्चर्स भी सबके साथ आई थी।
नहीं नहीं, मेरी मैं, मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं ना, मैं बस ये बोल रहा हूं कि जो हमने वहां पर जो डिमांड्स थी, अभी उन डिमांड्स पे कहीं पे कोई इंप्लीमेंट नहीं, इंप्लीमेंटेशन नहीं हुई।
हाँ
तब जो बोला गया था दिल की दूरी, दूरी और दिल्ली की दूरी खत्म करेंगे, उसके बाद जो हमने डिमांड्स रखे थे उसमें से तो कोई फिजिकल इंप्लीमेंटेशन तो इसकी हुई नहीं।
ठीक है,
तो फिर आ, मतलब बात करना तो मुझे लगता है कि कोई इसमें कोई नतीजा भी निकलना चाहिए ना।
ठीक, ठीक है। पठानिया साहब, मैं आपका रुख करूंगी।
Result oriented dialogue has to be result oriented.
इस बीच, इस बीच Yogesh पंडिता साहब कुछ कहना चाहते हैं। योगेश जी।
मैं ये पूछना चाहता हूं कि हमारे मुलाजिमों को कितनी देर तक सड़कों पे और बैठना है?
ठीक है, पठानिया साहब।
कब इस भारतवर्ष में जहां जिंदगी का मसला है उसके हक में फैसला सुनाया जाएगा?
हाँ, और Jammu Kashmir में किस तरह से कड़कड़ाती ठंड है ये हम सबको मालूम है।
हमारी डिमांड
पठानिया साहब,
रिलोकेशन अटैचमेंट कब होगी? अगर नहीं होगी आप हमें क्लियर कर दीजिए यस और नो में, सो that we can decide our fate.
कितने दिन लगेंगे पूछ रहे हैं पीएम पैकेज के मुलाजमीन आपसे।
सना जी, सना जी, अ, सबसे पहले तो इमरान नबी डार साहब को बोलूं कि कम से कम इतना भी शक की नजर से मत देखें हमको, इतने बुरे लोग नहीं हैं हम, तो इतना भी शक मत करें। भारत सरकार है, गृह मंत्री, आपका जो भी विषय है आपको कंस्ट्रक्टिव तरीके से वहां उठाना चाहिए, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
जहां तक पंडिता जी कह रहे हैं, पंडिता जी आपके ध्यान में कृपा करके मेरा एक छोटा सा अनुरोध है कि आपके साथ पूरी सिंपथी और पूरी संवेदना और पूरी सहानुभूति पूरी भारतीय जनता पार्टी को है। कल डिविजनल कमिश्नर कश्मीर का एक स्टेटमेंट है कि मेजॉरिटी ऑफ द मुलाजमीन है जिनकी तनख्वाह रिलीज करने के आदेश दे दिए चुके हैं।
ठीक है,
कुछ अब जो रह गए हैं उसमें आप बेफिक्र रहे। मैंने कहा कि सेंस ऑफ सिक्योरिटी आपको देना, आपके लिए सेफ वर्किंग प्लेस और सेफ स्टेशन वेरी देखें, ऐसा सना जी, मेजॉरिटी ऑफ मुलाजिम,
वही तो पूछ रहे हैं, कब तक, कितने दिन लगेंगे? कुछ तो, कुछ तो होगा, महीना दो महीना, कुछ कोई रणनीति इस पर।
मेजॉरिटी ऑफ मुलाजिम
क्या ये भी, क्या ये भी आप लोग प्रस्ताव में Jammu Kashmir बीजेपी के लीडर्स गृह मंत्री के सामने रखने वाले हैं कि इतने महीने में हमें इन, इनका ख्याल करना होगा?
रिटर्न, रिटर्न अरे आपके ध्यान में रहे सना जी की एक भारतीय जनता पार्टी ने कमेटी गठित की थी और उस कमेटी ने बिल्कुल कश्मीर में जाके इन लोगों के साथ मिलके एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बात करके एक डिटेल्ड अपना एक फॉर्मूला बनाया है और वो फॉर्मूला भी आज टेबल होगा।
हम्म ठीक।
आप बेफिक्र रहें, जस्टिस शैल बी डन, आपके साथ अच्छा होगा।
पंडिता जी और रा, राजा साहब, आपका एक एक कमेंट चाहेंगे। अभी आपने सुना कि पुर उम्मीद है, ना सिर्फ आप लोग बल्कि भाजपा भी पुर उम्मीद है। उनका ये कहना कि खातिर ख्वाह तरीके से कुछ ना कुछ हल जरूर निकाला जाएगा आप लोगों के लिए। राजा साहब, सबसे पहले आपका जवाब।
तो क्या हम मान ले हमारी सैलरीज
आ, बिल्कुल मैम,
एक सेकेंड पंडिता
रिलीज हो जाएगी?
एक्चुअली जो
जी, एक सेकेंड। हाँ
प्लीज मुझे बोलने दें पहले, मैं हम किसी की टर्न पे नहीं बोल रहे हैं।
हाँ बोलिए।
सबसे पहले हम भाजपा के जो लीडर हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे, वो इसलिए क्योंकि सिविल एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से हमारे पास कोई बात करने के लिए नहीं आया।
ठीक है,
पठानिया जी और रविंद्र रैना जी हमारे बीच में आके बैठते हैं और हमें दिलासा भी दे, इनकी तरफ से हमारी तरफ जो भी इनका ऑन कैमरा बोलते हैं।
हम्म ठीक है, तो आपको उम्मीदें वाबस्ता हैं कि इस मीटिंग से कुछ ना कुछ आपके लिए निकलेगा।
आज भारतीय जनता।
अब पीएम पैकेज, ज्यादा वक्त नहीं है। पंडिता जी, आपका लास्ट कमेंट।
क्या हम इंश्योर, क्या हम मान ले कि आगे से कोई भी कश्मीरी हिंदू की टारगेट किलिंग नहीं होगी घाटी में, और जो पिछले आठ महीने से धरना कर रहे हैं उनकी सैलरीज विद इमीडिएट इफेक्ट से रिलीज हो जाएगी?
पठानिया साहब ने अभी कहा कि सैलरी को लेकर बातचीत हो गई, डिविजनल कमिश्नर आ, आ, को आ, इस हवाले से एक आदेश भी आ, पारित करने के लिए या फिर उस पर फैसला लेने की बात कही गई है। वहीं टारगेट किलिंग को लेकर सवाल है तो पठानिया साहब इसका जवाब आप दे दें प्लीज।
जी सना जी, डिविजनल कमिश्नर ने कल स्टेटमेंट दिया है कि मेजोरिटी ऑफ मुलाजमीन की तनख्वाह रिलीज करने के आदेश कंसर्न डीडीओ को दे चुके हैं।
हाँ
ये डिविजनल कमिश्नर कल स्टेटमेंट दे रहे हैं।
ठीक
जहां तक टारगेट किलिंग्स की बात है, एक एक सिक्योरिटी ग्रिड और एनआईए और स्टेट इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने बैठ के एक जॉइंटली इसे थ्रेश आउट करने की कोशिश की है। गृह मंत्री जी ने भी सिक्योरिटी रिव्यू की है, उसमें भी इस पर फोकस किया गया एंड I am hopeful कि आने वाले दिनों में जो ऐसी जो आशंकाएं हैं, प्रोपेंसिटीज हैं, उस पर काफी हद तक सरकार जिसे कहते हैं रोक लगाने में कामयाब रहेगी।
ठीक ठीक है, तो Jammu कश्मीर में प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों के अलावा भाजपा का भी ये कहना है कि ये जो तमाम इश्यूज हैं, तमाम जो मौज़ूआत हैं, उसका हल जल्द से जल्द निकाल लिया जाएगा। वो भी पुरउम्मीद है कि आज जो बैठक होने वाली है उसका कुछ ना कुछ नतीजा नतीजा जरूर निकलेगा। बहुत शुक्रिया आप तमाम का हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना दर्द बयान करने के लिए, अपनी मांगे रखने के लिए, इस डिबेट का हिस्सा के लिए बहुत शुक्रिया। फिलहाल इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। Prime Debate India में आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ 18 जेकेएलएच। नमस्कार।